दुश्रेश भारत शो में आप सभी का स्वागत है नमस्कार आपके साथ मैं हूं बुलविष इस शो में आप रोजदेखते हैं देश दुनिया की ताजा तरीन खबरें तो श्रेष भारत फ्लाटपोंम स्यूर्व करते हैं भारत शोग नरेंडरों मोदी ने ऊत्राखन में चुनाब प्रचार का आगास कर दिया है यह जह रखन के दोपूर में तरा स्मर्थर में बड़ी रैली की प्रदान मंतरी शाय करन के रुद्रुपूर की कहा कि पिछले दस साल में जितना विकास उत्राखंड का हुआ है उतना किसी राज्य का नहीं हुआ प्रधानमंत्री ने कहा कि उत्राखंड देव भूमी है और उनके दिल के बहुत करीद है प्रधानमंत्री ने कहा बीजेपी ने उत्राखंड को और आगे ले जाना है प्रधानमंत्री ने रुद्रपूर की रैली के जरिये विपक्ष पर जोरदार हमला बोला उन्होंने राहुल गांधी पर मिशाना साथ्ते हुए कहा कि कॉंग्रेस के शहजादे कह रहे हैं कि तीसरी बार बीजेपी जीती तो देश में आग लग जाएगी ऐसे लोगों को लोगतंत्र पर भरोसा ही ऐसे लोगों को उखार कर फेकना है कॉंग्रेस के शाही परिवार के शहजादे ने कि शहजादे ने अलान किया है कि अगर देश ने कि तीसरी बार बीजेपी सरकार को चुनी कि आग लग जाएगी साथ साल तक देश पर राज करने वाले दस साल सप्ता से बाहर क्या रह गए अब देश में आग लगाने की बात कर रहे है क्या ये आग लगाने की बात आपको मंजूर है क्या इस देश को आग लगाने देंगे क्या आग लगाने की बासा उचीत है क्या ये आग लगाने वाली बासा लोकतंत की बासा है ऐसे लोगों को सजा करोगे, पक्की सजा करोगे, चुन चुन करके साप कर दो, इस बार इनको मैदान में मत रहने दो भाई दिल्ली के सीए वर्विन केजरिवाल के जेल जाने के बाद मुख्यमंत्री पद्ध को लेकर हलचले तेज होती जा रही है सूत्र बता रहे हैं कि इसमें दिल्ली की मुख्यमंत्री को लेकर कोई बड़ा फैस्दा हो सकता है एशा एसलिए क्योंकि अधुन केजरिवाल के जेल जाने के बाद जेल से सरकार बनाने की संभावना खत्म होती जा रही है जेल से सरकार चलाने की जिक पर अड़ने के कारण दिल्ली में राष्टपती शासन लगने की आश्रंका बनी हुई है इसको लेकर कयास है कि आम आदनी पार्जी सुनीता केजरिवाल को मुखे मंतरी पत्की कमान सौप सकती है दिल्ले के मंतरी आतिशी ने प्रेस कांफरेंस कर बीजेपी पर बड़ा आरोप लगा दिया है आतिशी के मताबिक उनके एक बेहत करीबी के माध्यम से उन्हें बीजेपी जोइन करने के लिए डराया धंकाया जा रहा है आतिशी के मताबिक उनसे कहा जा रहा है कि आप अपना पॉलिचिकल करियार बचा लीजिए या फिर जेल जाने के लिए तैयार रहिए आधिशने प्रेस कांफरेंस में अपनी पार्टी के चार नेताओं के नाम लिए उन्होंने कहा उनके अलावा सौरभार्थवाच, दुर्गेश पाथक, रागव चध्धा को गिरफतार करने की तैयारी हो रही है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफ्तार करेंगे, वो सौरभ भादवाज को गिरफ्तार करेंगे, वो दुर्गेश पाठव को गिरफ्तार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफ्तार करेंगे भारतीय जन्ता पर्टी ने ये उम्मीद करी थी, के अर्विंद केज़िवाल जी की गिरफ्तारी के बाद, आ마 आद्मी पर्टी बिखर जाएगी, आम आद्मी पर्टी तूठ जाएगी, आम आद्मी पर्टी का मौराड दाउन हो जाएगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी सीनियर लीडर्शिप जेल में है, हिरासत में है आतेशी का ये बयान ऐसे समय में आया है जब E.D. ने कल कोट में उनका और सौरब भार्दवाच का नाम लिया था आतेशी के मुताबिक ये बयान तो पुराना है ये स्टेटमेंट E.D. की चार्ट शीट में भी है कोट में इसे उठाने का क्या मकसद है आतेशी ने B.J.P. पर बड़े आरोख लगाए लेकिन उसके समर्थन में कोई रिकॉर्डिंग या सबूत सामने नहीं रखे UV के मेरट में सियासी सरगर्मी तेज है B.J.P. की उम्मीद्वार अरुन गोविल ने नमांकन दाफिल कर दिया है वही समाजवादी पार्थी ने अपना उम्मीद्वार बदल दिया समाजवादी पार्थी ने वकील भावु प्रताप सिंग का टिकेट काट कर मौजूदा विधायक अतुल प्रधान को टिकेट दे दिया है रामानन साकर की रमायड में रांकर किरदार निभाने वाले अरुन गोविल अब चुनावी महभारत में उतर गए है उन्होंने आज मेरट में बीजेपी उम्मीद्वार के तौर पर परचा भड़ दिया है अरुन गोविल का जनम मेरट में ही हुआ था उन्होंने मेरट की चौधरी चरंड सिंग इनिवर्सिटी से पढ़ाई की वहीं मेरट हापुर लोकसभा सीट से समाजवादी पार्टी ने सरधना विधायक आतुल प्रधान को चिकेट दिया है इससे पहले 15 मार्श को सुप्रीम कोट के वकील भानु प्रताप सिंग को प्रत्याशी बनाया था अतल प्रधान पहली बार सरधना सीट पर 2012 में समाजवादी पार्टी के सिंबल पर विधानसभा का चुनाव लड़े लेकिन बीज़ेपी के संगीत सोंग से चुनाव हार गथे 2022 विधानसभा चुनाव में सरधना सीट पर उन्हों ने जीत दर्च की है योग गुरू रामदेव और पतंजली आयरुवेद लिमिटिट के मडी आचारे बालक कृष्ण ने सुप्रीम कोट में आज अपनी कंपनी के भ्रामत का विध्यापनों को लेकर फिर बिना शर्ट माकि मांगी है रामदेव और बालकृष्ण दोनों सुप्रीम कोट के सामने पेश हुए सुप्रीम कोट ने पतंजली ग्रुप के विध्यापनों को लेकर रामदेव और बालकृष्ण से नराजगी जाहर की सुप्रीम कोट ने कहा कि अदालत के आदेशों को हलके में ना लिया जाए आपके खेट जताने के तरीके को हम मनजूर नहीं कर सकते 21 नविंबर के कोट के आदेश के बाद भी अगले दिन प्रेस कॉंफरेंस की गई सुप्रीम कोट में सुनवाई चल रही थी और पतंजली विग्यापन चापे जा रहे थे इस पर रामदेव के वकील ने कहा कि भविश्य में ऐसा नहीं होगा पहले जो गलती हो गई है उसके लिए माती मांगते हैं सुप्रीम कोट ने कोविट के समय किये गए पतंजली की दावों पर भी विरोध जाहिर किया कोट ने रामदेव और बाल कृष्ण से कहा कोविट का समय सबसे जादा कठिन समय था उस समय आपने इलाज का दावा किया कोट ने इसको लेकर केंद्रि सरकार के रविये पर भी नाराजगी जाहर की कोट ने कहा हम हैराहनी की केंद्रि ने अपनी आँखें मून्दे रखी आपको ये भी बताना होगा कि आपके खलाब कारवाई क्यों न हो ये थी दश्रेश भारत शो में आज की सभी बड़ी खबरे ऐसी खबरों के साथ हम कल फिर से हाजर होंगे तब तक के लिए दीजे इजाज़त नमस्कार और हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा श्रेश्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेश्ट भारत